विदेश मंत्री s jaishankar ने एक बार फिर से साफ कर दिया कि भारत रूस से तेल खरीदता रहेगा और पश्चिमी देश के दबाव में आकर कोई भी फैसला नहीं लेगा। नमस्कार, मैं अदिति फौजदार, आप देख रहे हैं हमारे साथ the Nagari media. Germany के म्यूनिख सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा कि भारत के पास तेल के कई सोर्स हैं और रूस उनमें से एक है। jaishankar से सवाल पूछा गया था कि रूस के साथ व्यापार जारी रखते हुए भारत अमेरिका के साथ अपने बढ़ते द्विपक्षीय संबंधों को कैसे संतुलित रखेगा। इसके जवाब में उन्होंने कहा कि क्या ये एक समस्या है? क्या ये एक समस्या होनी चाहिए? हम स्मार्ट हैं, हमारे पास कई विकल्प हैं, आपको हमारी तारीफ करनी चाहिए। दरअसल 24 फरवरी 2022 के बाद शुरू हुए रूस और यूक्रेन के जंग के बाद अमेरिका और यूरोप देशों के रूस पर प्रतिबंध लगा दिया था। इसके बावजूद भारत रूस से सस्ता कच्चा तेल खरीदता रहा। jaishankar ने कहा कि भारत रूस के साथ अपने संबंधों को बनाए रखना चाहता है, लेकिन यह अमेरिका के साथ अपने संबंधों को भी महत्व देता है। उन्होंने कहा कि भारत दोनों देशों के साथ अच्छे संबंध रखने में सक्षम है। यह पहली बार नहीं है कि विदेश मंत्री s jaishankar ने रूस तेल खरीदने के लिए भारत को रूक को जारी किया हो। पहले भी कई मंचों पर भारत को रूक साफ करते हुए शब्दों में कह चुके हैं। jaishankar ने कहा कि रूस एक सोर्स है, भारत को अपनी ऊर्जा जरूरतों को पूरा करने के लिए सबसे अच्छा विकल्प चुनने का अधिकार है। jaishankar ने गाजा में मौजूद स्थिति को लेकर भी चिंता जताई। इसमें कहा गया कि हमास ने जो किया वो आतंकवादी गतिविधि है, लेकिन फिलिस्तीन का भी एक ऐसा मुद्दा है जिसका हल निकालना बिल्कुल जरूरी है। भारत कहता है कि फिलिस्तीन मुद्दे का टू नेशन समाधान होना चाहिए, हालांकि इजराइल और अंतर्राष्ट्रीय कानूनों का पालन करना चाहिए। फिलिस्तीन लोगों की सुरक्षा प्राथमिकता होनी चाहिए। म्यूनिख सिक्योरिटी काउंसिल में jaishankar ने ब्रिक्स संगठन को लेकर भी सवाल किया। इसके जवाब में उनसे कहा गया कि आज के वक्त में एंटी वेस्ट यानी कि पश्चिमी देशों के साथ विरोध होना और नॉन वेस्ट यानी कि पश्चिमी देशों से अलग होना, इस बात पे कोई फर्क नहीं है। मैं भारत को एक नॉन वेस्ट देश कहूंगा जो अपने पश्चिमी देशों से अपने रिश्ते बेहतर कर रहा है। ऐसा सभी ब्रिक्स देशों के साथ नहीं है। जहां तक कि ब्रिक्स के योगदान की बात की जाए तो जी सेवन का जिस तरीके से विस्तार हुआ है वो जी ट्वेंटी बन गया। जी सेवन से जुड़े तेरह देशों में से पांच तो ब्रिक्स देश ही हैं। तो उन्होंने इस बात पर भी जवाब दिया कि हम एक संगठन के तौर पर ही योगदान निभा रहे थे। ऐसी और जानकारी के लिए बने रहिए हमारे चैनल the Nagari media के साथ। धन्यवाद।